नमस्कार बच्चों, मैं प्रियंका माथुर, Rajasthan सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव ई कक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूँ और हमारे टेक्निकल पार्टनर हैं मिशन ज्ञान। हम पढ़ रहे थे कक्षा आठ की गणित और हमने शुरू किया था अध्याय एक, जिसका नाम है परिमेय संख्याएँ। पिछली कक्षाओं में हम पढ़ चुके हैं प्राकृत संख्याएँ, पूर्ण संख्याएँ, पूर्णांक, परिमेय संख्याएँ और परिमेय संख्याओं के गुणधर्म। इन गुणधर्मों में हमने पढ़ लिया था संवृत गुणधर्म, क्रम विनिमयता एवं साहचर्यता। आज हम इसके आगे के गुणधर्म पढ़ेंगे। अब हम शुरू करते हैं परिमेय संख्याओं का गुणधर्म नंबर चार, जिसमें क्या है? योग एवं व्यवकलन पर गुणन की वितरकता। कैसे समझिए? योग एवं व्यवकलन पर गुणन की वितरकता क्या होता है ये समझते हैं हम। योग पर गुणन की वितरकता, ये दिया है बी प्लस सी योग, इस पर गुणन की वितरकता। किसका गुणा करना है? ए का। वितरकता मतलब डिस्ट्रीब्यूटिविटी, तो ए का गुणा वितरित करना है। कैसे? ए का गुणा कर दो बी के साथ प्लस ए का गुणा कर दो सी के साथ, तो क्या आ जाएगा? ए गुणा बी प्लस ए गुणा सी। इसी प्रकार व्यवकलन पर भी गुणन की वितरकता, बी माइनस सी व्यवकलन दिया है, व्यवकलन पर क्या करना है? ए की गुणन की वितरकता। कैसे? ए का गुणा कर दिया बी के साथ, माइनस का चिन्ह है यहाँ तो यहाँ माइनस, फिर ए का गुणा कर दिया सी के साथ। इसे हम उदाहरण से समझते हैं। एग्जाम्पल लिया, ए की जगह ले लिया दो बटे पाँच, बी की जगह ले लिया एक बटा दस और सी की जगह ले लिया तीन बटा दस। इसका एल एच एस वाला पोर्शन हल करते हैं। क्या है एल एच एस में? ए बी प्लस सी, ठीक है, मान रखिए ए की जगह दो बटे पाँच, बी की जगह एक बटा दस प्लस सी की जगह तीन बटा दस। हल करिए, दो बटा पाँच, एलसीएम लिया दस है दोनों के हर में तो एलसीएम आ जाएगा दस। दस में दस का भाग लगाया एक, एक गुणा एक प्लस दस में दस का भाग लगाया एक, एक गुणा तीन, क्या प्राप्त हुआ? तीन। दो बटा पाँच, तीन प्लस एक क्या आया? चार बटा दस। हल करिए, क्या आ जाएगा? अंश का गुणा अंश में दो गुणा चार हो गया आठ, पाँच गुणा दस पचास। कट रहा है? यस, दो के पहाड़े से दो चौक आठ और इसको काटेंगे तो क्या आ जाएगा? पच्चीस, और उत्तर क्या प्राप्त हो गया? चार बटा पच्चीस। ये उत्तर प्राप्त हुआ है एल एच एस को हल करने पर। अब हम किसे हल करेंगे? आर एच एस को। देखिए आर एच एस क्या है?
A B plus A C. मान रख दीजिए, ए की जगह दो बटा पाँच, बी की जगह एक बटा दस प्लस ए की जगह दो बटा पाँच और सी की जगह क्या आ जाएगा, तीन बटा दस। हल करिए, दो का गुणा एक में दो, पाँच का गुणा दस में पचास, प्लस दो का गुणा तीन में छः, पाँच का गुणा दस में पचास। पुनः एलसीएम लिया, आया पचास। पचास में पचास का भाग लगाया एक, एक गुणा दो कितना होगा, दो, प्लस पचास में पचास का भाग लगाया एक, एक गुणा छः क्या मिला, छः। छः प्लस दो क्या होता है, आठ। आया आठ बटा पचास, कट रहा है बिल्कुल दो के पहाड़े से, दो चौक आठ, और इसको काटेंगे तो क्या आएगा, पच्चीस। तो उत्तर प्राप्त हो गया चार बटा पच्चीस। और एल एच एस को हल करने पर भी क्या प्राप्त हुआ था, चार बटा पच्चीस। तो क्या प्राप्त हो गया, एल एच एस बराबर आर एच एस। तो हम क्या कह सकते हैं, योग पर गुणन की वितरकता को कैसे हल कर सकते हैं, ए का गुणा बी से प्लस ए का गुणा सी से। क्लियर हुआ। अब हम नेक्स्ट गुणधर्म पढ़ते हैं जो कि है योज्य तत्समक। क्या होता है योज्य तत्समक? तो हम समझते हैं, हमको पता है सात क्या है, एक परिमेय संख्या ही है ना। तो सात में हम क्या जोड़ें कि हमें वापस यही संख्या प्राप्त हो जाए, वापस हमें सात ही प्राप्त हो जाए। तो इसमें ऐसा क्या जोड़ सकते हैं, ये तो आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा। तो साथ में हम ज़ीरो जोड़ेंगे तभी तो हमें वापस यही संख्या प्राप्त होगी। ये जोड़ा ज़ीरो तो वापस हमें सात प्राप्त हो गया। तो ज़ीरो क्या हुआ, योज्य तत्समक। इसे आप परिमेय संख्या के उदाहरण से समझ लीजिए। ये लिया हमने दो बटा तीन कोई परिमेय संख्या ली, इसमें अब क्या जोड़ेंगे कि हमें वापस से क्या प्राप्त हो जाए, दो बटा तीन। तो वो संख्या क्या हो सकती है, ज़ीरो। तो शून्य क्या होता है, योज्य तत्समक। शून्य क्या होता है, योज्य तत्समक। ए प्लस ज़ीरो बराबर क्या मिलता है, ए, जहाँ ए कोई भी परिमेय संख्या हो सकती है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे गुणात्मक तत्समक, ये क्या होता है। तो गुणात्मक तत्समक ऐसा अवयव है जो किसी भी दी गई परिमेय संख्या से गुणा करने पर हमें वापस वही परिमेय संख्या प्राप्त हो जाती है। कैसे, देखिए, ये कोई परिमेय संख्या दी है सात बटा पाँच, इसमें मैं क्या गुणा करूं कि मेरे को वापस क्या मिल जाए, सात बटा पाँच। तो ये भी क्लियर है, ये एक ही संख्या हो सकती है और वो है एक, क्योंकि किसी भी संख्या में एक का गुणा करने पर वापस हमें वही संख्या प्राप्त हो जाती है। क्या गुणा किया यहाँ, एक, तो एक को हम क्या कहेंगे, गुणात्मक तत्समक। क्या कहेंगे, गुणात्मक तत्समक। ठीक, क्लियर। क्या लिखा है, ए गुणा एक बराबर ए, जहाँ ए कोई भी परिमेय संख्या है। अब नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे हम, योज्य प्रतिलोम। योज्य प्रतिलोम क्या होता है? तो किसी भी दिए गए भिन्न में या दी गई परिमेय संख्या में ऐसा क्या जोड़ें कि हमें योगात्मक तत्समक प्राप्त हो जाए। अभी हमने पढ़ा योगात्मक तत्समक क्या होता है, ज़ीरो। तो दी गई कोई भी परिमेय संख्या है सात बटा पाँच मान लीजिए, इसमें मैं क्या जोड़ूं कि मुझे योगात्मक तत्समक मतलब ज़ीरो प्राप्त हो जाए। तो क्या होगा, इसका विपरीत चिन्ह का भिन्न इसमें जोड़ दूं, ये प्लस सात बटा पाँच है, इसमें अगर मैं जोड़ दूं माइनस सात बटा पाँच तो क्या मिल जाएगा, शून्य मिल जाएगा। तो जो इसका ये विपरीत चिन्ह का भिन्न है वही इसका क्या कहलाता है, योज्य प्रतिलोम। ठीक है, तो कोई परिमेय संख्या दी है दो बटा तीन, तो इसका योज्य प्रतिलोम होगा क्या, माइनस दो बटा तीन। यदि दिए माइनस दो बटा तीन कोई भिन्न, तो इसका योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा, प्लस का दो बटा तीन। समझ में आया? ठीक। अब नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे गुणात्मक प्रतिलोम। क्या पढ़ेंगे, गुणात्मक प्रतिलोम। तो किसी भी दिए गए परिमेय संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है, ऐसा अवयव जिसके साथ उसका गुणा करने पर हमें प्राप्त हो गुणात्मक तत्समक। गुणात्मक तत्समक अभी हमने पढ़ा क्या होता है, एक। कैसे देखिए, मान लीजिए ये कोई दी गई परिमेय संख्या है ए बटा बी, इसके अंदर मैं क्या गुणा करूं कि प्राप्त हो जाए गुणात्मक तत्समक मतलब एक। तो क्या हो सकता है सोचिए, इसका ही उल्टा। कैसे, यहाँ मैंने b by b upon a का गुणा कर दिया तो क्या होगा, बी से बी कट जाएगा और ए से ए कट जाएगा, तो क्या प्राप्त हो जाएगा, एक। तो गुणात्मक तत्समक क्या होता है याद रखेंगे, किसी भी दिए गई परिमेय संख्या का व्युत्क्रम उसका गुणात्मक प्रतिलोम होता है। यही अगर माइनस में दी गई हो तो माइनस दो बटा पाँच, तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा, पाँच बटा माइनस दो, पाँच बटा माइनस दो। चिन्ह नहीं बदलेंगे, क्यों, अब इसका गुणा करोगे तभी पाँच से पाँच कटेगा और माइनस दो से माइनस दो कटेगा और उत्तर क्या मिलेगा? एक। समझ में आया? तो ये जो सी अपॉन डी है, योज्य गुणात्मक प्रतिलोम, वो क्या होगा? इस दिए गए भिन्न का उल्टा, B upon A. A upon B दिया है तो बी अपॉन ए। उम्मीद करती हूँ आज जो हमने पढ़ा परिमेय संख्याओं के गुणधर्म, योगात्मक तत्समक, गुणात्मक तत्समक, योज्य प्रतिलोम और गुणात्मक प्रतिलोम, ये आपको समझ में आया होगा। अगली वीडियो में मिलते हैं हम उदाहरणों के साथ, प्रश्नावली 1.1 के उदाहरणों के साथ। तब तक जुड़े रहिए। धन्यवाद।